नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ गजाला प्रवे देश के 32 बच्चों को गरतंत्र दिवस के मौके पर प्राइम मिनिस्टर नैशनल चिल्रन अवार्ड से सम्मानित किया है पुरसकार पाने वाले इन बच्चों में कुछ तो खास है जो उन्हें सबसे अलग बनाता है पुरसकार पाने वालों में शामिल है गुजराग की बेटी खुशी चिराग पटेल खुशी चिराग पटेल ने स्केटिंग में एक आलग पहचान बनाई है गरतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर अवार्ड से सम्मानित खुशी ने गुजरात का सम्मान बढ़ाया है रास्ट्रिय बाल पुरसकार जीतने वाली गुजरात की बेटी खुशी चिराग पटेल महेज 16 साल की है वो चीन में हुई सत्री रोलर स्केटिंग चैंपियंशिप में तीन गोल्ड जीतने वाली एक लौती भारतिय महिला बनी है जो महिला स्केटिंग शेत्र में एक मिसाल रही 2018 में वो दक्षिन कोरिया में हुई अठार्मी एशियन रोलर स्केटिंग प्रतियोगिता में भारतिय टीम का हिस्सा बनी थी और चोथे स्थान पर रही वो अंडर 19 में सबसे छोटी प्रति भागी थी आईए बाके सुनते हैं खुशी से मुझे प्रदान मंतरी राष्ट्रियबाल पुरसकार से सम्मानित किया गया है और मुझे खेल कूट के शेत्र में ये अवार्ड मिला है मैं आर्टिस्टिक रोलर स्केटर हूँ मैं आर्टिस्टिक स्केटिक चार साल की उमर से कर रही हूँ तब से मेरे कोच का बहुत प्रोथसाहन और सपोर्ट रहा है मैंने चार साल की उमर से मैं स्टेट च scra October में भाग ले रही हूँ national championship और 13 सी उमर में मैंने Asian championship में भाग लेना शुरू किया तब से 6-7 गंटे की प्राक्टिस रोज सुबह सांच होती है और देड़ दो गंटा फिटनेस टेनिंग होती है पूरी जर्णी में मुझे फ्रैक्टर्स भी हुए है पर हर बार एक ही आशाय की आगे देश का नाम रोशन करना है और इसलिए ज्यादा कड़ी मैनत करना जारी रखाँ खुशी ने सिर्फ चार साल की उम्र में स्केटिंग करना शुरू किया था इसके बाद खुशी ने स्टेट, नैशनल और इंटरनेशनल लेवल पर कई आर्टिस्टिक रोलर स्केटिंग चैंपियनशिप में हिस्सा लिया और कई कॉम्प्रीशन जीते अब तक खुशी नेशनल लेवल पर साथ गोल्ड मैडल, चार सिल्वर मैडल और दो ब्रॉंज हासिल कर चुकी है वही स्टेट लेवल पर 25 गोल्ड और चार सिल्वर मैडल जीते हैं साल 2010 से खुशी इस खेल में लगातार स्टेट चैंपियन रही है आगे भी खुशी अपने देश का नाम रोशन करने के लिए कड़ी मेहनत कर रही है फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रही है One India Hindi के साथ